Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं और आज हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान एवं सामान्य अध्ययन से संबंधित 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बारे में। और यदि आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो आप हमें, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फर्स्ट कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको WhatsApp group link मिल जाएगा। हमारा फेसबुक पेज है BEST NOTES TUTORIALS, आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, बुलाक नामक आभूषण किस अंग में पहना जाता है? गले में, नाक में, कान में और पैर में। ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही आंसर है, नाक में। बुलाक नामक जो आभूषण है उसे नाक में पहना जाता है और ये उत्तराखंड का एक पारंपरिक आभूषण है जो कि कई सदियों से अपना एक खास महत्व रखता है। और बुलाक नाक में पहने जाने वाला एक विशेष गहना है। इसे दोनों नाक के बीच के जो हिस्सा है उस पर उसे छिदवा कर पहना जाता है। और राजशाही के समय से ही बुलाक उत्तराखंड का एक विशेष आभूषण था, लेकिन अब समय के साथ साथ इसका प्रचलन भी कम हो गया है। अगला एमसीक्यू है, वर्ष 2001 में उत्तराखंड राज्य की कुल जनसंख्या कितनी थी? 60 लाख, 75 लाख, 85 लाख और 1 करोड़। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही आंसर है, 85 लाख। वर्ष 2001 में उत्तराखंड राज्य की जो जनसंख्या थी वो थी 85 लाख। अगला एमसीक्यू है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम थी? तो option A Chamoli, B Rudraprayag, C O sorry B Bageshwar, C Rudraprayag और D Champawat. Option number C आपका इसमें सही आंसर है, रुद्रप्रयाग की। वर्ष 2011 की बात की जाए तो उस समय जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार रुद्रप्रयाग जिले की सबसे कम जनसंख्या थी। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से जौनसारी संगीत के जनक कौन हैं? पंडित शिवराम, नंदलाल भारती, रत्न सिंह और देविका चौहान। ये रत्न सिंह जौन हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही आंसर है, नंदलाल भारती जी। निम्नलिखित में से जौनसारी संगीत के जनक नंदलाल भारती जी हैं। ये चकराता निवासी थे नंदलाल भारती जी, जो कि जौनसार भावर क्षेत्र के लोकगीत व वरिष्ठतम कलाकार हैं और वे कई मंचों पर जौनसार के लोक संस्कृति का प्रचार प्रसार कर भी चुके हैं।
अगला एमसीक्यू है, मांगल, हारुल, छोड़े, सिलोंगू, केदार छाया, गोड़ बड़ा, रैणारत एवं बिराशु आदि किस जनजाति के लोकगीत हैं? ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, जौनसारी। बाकी आप इनको पढ़ सकते हैं। और option number D is right answer. Mangal, Harul, Chhode, Silongu, Kedar Chhaya और गोड़ बड़ा, रैणारत एवं बिरासु ये लोकगीत हैं जौनसार के। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या नौ पर स्थित नहीं है? Srinagar, Rudraprayag, Guptkashi, Sonprayag. Option number A is right answer, Srinagar. Srinagar नहीं है स्थित एक सौ नौ एन एच एक सौ नौ पे। श्रीनगर कौन से राजमार्ग पे है तो वो आपका उत्तर आ जाएगा एटी फाइव, ओ सॉरी फाइव एट यानी फिफ्टी एट, एन एच अट्ठावन। अगला एमसीक्यू है, भारत और अन्य किस देश के साथ महाकाली नदी संधि है? श्रीलंका, पाकिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही आंसर है, नेपाल। भारत और नेपाल देश के साथ महाकाली नदी संधि है। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? कोटेश्वर बांध, नानक सागर बांध, टिहरी बांध और जामरानी बांध। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही आंसर है। उत्तराखंड का जो सबसे ऊंचा बांध है वो है टिहरी बांध। बाकी टिहरी बांध के बारे में मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन किया है। अगला एमसीक्यू है, केंद्रीय योजना आयोग द्वारा आधार वर्ष 2011-12 जारी रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड राज्य में कितने प्रतिशत लोग निर्धन हैं? तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, ग्यारह पॉइंट टू सिक्स परसेंट लोग उत्तराखंड में गरीब हैं, यानी 2011-12 की रिपोर्ट के अनुसार। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में गंभीर मरीजों को सड़क तक पहुंचाने हेतु डोली सेवा योजना कब शुरू की गई थी? ऑप्शन नंबर ए है अप्रैल 2011 में, 2012 में, 2013 में और 2014 में। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है option number B is right answer, अप्रैल 2012 में उत्तराखंड में गंभीर मरीजों को सड़क तक पहुंचाने हेतु डोली सेवा योजना शुरू की गई थी। अगला एमसीक्यू है, आईटीबीटी उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? रुड़की में, काशीपुर में, हल्द्वानी में, ऋषिकेश में। Option number C is right answer, Haldwani में। आईटीबीटी उत्तराखंड के हल्द्वानी शहर में स्थित है।
अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड के किस शहर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है? Dehradun, Rishikesh, Kotdwar, Haldwani. Option number C is, oh sorry, option number B is right answer, Rishikesh. Uttarakhand के ऋषिकेश शहर में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थित है। आप कह सकते हैं कि All India Institute of Ayurveda. अगला एमसीक्यू है, मुक्तेश्वर में बैक्टीरियोलॉजिक प्रयोगशाला की स्थापना का श्रेय दिया जाता है डॉक्टर अल्फ्रेड लिगार्ड को, डॉक्टर ए डब्ल्यू सिल्टाटन को, प्रोफेसर रॉबर्ट कॉक को और उपरोक्त में से कोई नहीं। Option number A is right answer, doctor Alfred Ligard को। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता सेनानी को गढ़ केसरी के नाम से जाना जाता है? Gumani Pant, Badridutt Pandey, Anusuiya Prasad Bahuguna, Indramani Badoni. Option number C is right answer, Anusuiya Prasad Bahuguna. अगला एमसीक्यू है, प्रसिद्ध साहित्यकार शैलेश मटियानी का जन्म उत्तराखंड के किस जनपद में हुआ था? Option number D is right answer, Almora. Shailesh Matiyani ji का जन्म उत्तराखंड में हुआ था, जो कि अल्मोड़ा जनपद में हुआ था। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति गर्भभंजक नाम से प्रसिद्ध है? माधो सिंह भंडारी, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली, मेजर शैतान सिंह और Gabbar Singh Negi. Madho Singh Bhandari is right answer, option number A. अगला एमसीक्यू है, सत्रहवीं सदी में गढ़वाल के राजा महीपत शाह के प्रमुख सेनापति कौन थे? Option number B is right answer, Madho Singh Bhandari. अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को मरणोपरांत विक्टोरिया क्रॉस प्रदान किया गया था? गब्बर सिंह नेगी, दरबान सिंह नेगी, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली और major Shaitan Singh. Option number A is right answer, Gabbar Singh Negi ji को। अगला एमसीक्यू है, लैंसडाउन छावनी की स्थापना कब की गई थी? पाँच मई अठारह सौ सतासी, पाँच मई अठारह सौ अट्ठासी, पाँच मई अठारह सौ नब्बे, पाँच मई उन्नीस सौ नब्बे। Option number A is right answer, five मई अठारह सौ सतासी को लैंसडाउन छावनी की स्थापना हुई थी। और अब है लास्ट एमसीक्यूज क्वेश्चन नंबर बीस, और यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे करेक्ट आंसर आपको मिल जाएगा एमसीक्यू सीरीज़ में। आप यदि ग्रुप में जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप ग्रुप में तो आपको यहाँ पे आंसर भी दिख जाएगा। और ये एमसीक्यू है, देहरादून में खेल अकादमी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ऑप्शन नंबर ए है दो हज़ार एक, 2002, 2003 और 2004। Option number A is right answer है। 2001 में देहरादून में खेल अकादमी की स्थापना हुई थी 2001 में। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जैसे कि आजकल एमसीक्यू सीरीज़ भी एक साथ चल रही है और आपको डे वाइज आपको वीडियो मिल रहे होंगे, तो कृपया सपोर्ट कीजिए। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.